Hello everyone, good morning to all of you. तो दोस्तों, आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी प्यारे देशवासियों को ढेर सारी बधाइयाँ और शुभकामनाएँ देना चाहता हूँ, क्योंकि आज 26 जनवरी है। तो आप सभी को हैप्पी रिपब्लिक डे। तो दोस्तों, गणतंत्र दिवस आज बहुत ही हर्षोल्लास से मनाइएगा। हमें गर्व होना चाहिए अपने देश पर, अपने देशवासियों पर और खुद अपने आप पर। हमें अपने आप को मजबूत करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों कोई भी देश महान तभी होता है जब उसके जो नागरिक होते हैं वो महान बनते हैं। यानी कि आपको पता ही है कि कण कण से इस सृष्टि को बनाया गया है। तो अगर हम इस राष्ट्र के निर्माण में एक छोटे से कण हैं तब भी अपने योगदान को हमें भूलना नहीं चाहिए। अपने आप को आप सफल बना के, अपने आप को आप ईमानदार बना के, अपने आप को आप राष्ट्र के प्रति समर्पित करके इस देश की महानता में कुछ और चाँद सितारे आप जोड़ सकते हैं, कुछ और बिंदु आप जोड़ सकते हैं। तो मैं यही उम्मीद करता हूँ कि आप सभी प्यारे देशवासी अपने देश भारत के लिए कोई न कोई योगदान जरूर करेंगे, अपने काम को ईमानदारी से करेंगे और खुद अपना मार्ग प्रशस्त करते हुए देश की उन्नति का मार्ग भी प्रशस्त करेंगे। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं अब आज की न्यूज़। सबसे पहले तो बात करेंगे UP TGT PGT exam के बारे में, साथ ही साथ यूपी टीईटी एग्जाम के बारे में भी। तो दोस्तों जैसे कि जानकारी मिल रही है, वर्तमान समय में जो कुछ भी चल रहा है उसके बारे में मैं आप लोगों को बार-बार बताता रहता हूँ, लेकिन फिर भी हमारे कई सारे मित्र हैं जो कि जानना चाहते हैं कि यूपी TGT PGT की एग्ज़ाम डेट क्या डिक्लेयर हो चुकी है, क्योंकि सोशल मीडिया में इस प्रकार की खबरें आ रही थी। तो दोस्तों उसी के बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। तो फरवरी 2024 में आयोग का गठन कर लिया जाएगा। इस बात के लिए और इस आशय के लिए कई बार जो है एक संतुष्टि देने वाली न्यूज़ मिल रही है कि फरवरी में आपका जो आयोग है वो गठित हो जाएगा। और फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों ने देखा था कि अभी दो दिन पहले एक न्यूज़ और भी वायरल हुई थी, जिस पर बाद में ईसीआई की ओर से, यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ओर से एक स्पष्टीकरण भी आया था। और उसमें एक न्यूज़ ये थी कि 16 अप्रैल से पहले पहले कुछ महत्वपूर्ण तैयारियां करनी थी ईसीआई को, और उसने अपने सभी ऑफिसेज को इसके बारे में एक पत्र के माध्यम से सूचित किया था। तो इसका मतलब ये है कि 16 अप्रैल एक संभावित तिथि हो सकती है, बाद में ईसीआई ने खुद बताया था। तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि अप्रैल और मई में लोकसभा के चुनाव हो सकते हैं। अच्छा दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं कि 2024 में जो लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं वो किस क्रम के हैं? अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, कमेंट जरूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल उठता है कि अगर फरवरी में आयोग का गठन हो जाता है तब ऐसी स्थिति में आपकी जो परीक्षा होगी वो कब तक हो पाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बिल्कुल क्लियर है कि अगर फरवरी में आयोग का गठन हो जाता है तो मार्च में तो परीक्षा हो नहीं सकती है, क्योंकि अभी जो पुराने आंकड़े हैं उनको स्पष्ट करना है, क्योंकि पुराना जो आंकड़ा है उसको लेने के बाद फिर आपको पता ही है कि चाहे जो कुछ भी हो, लगभग सभी परीक्षाएँ, सभी विषयों की परीक्षाएँ इसमें लेनी है तो दो सप्ताह का समय इसमें लगेगा, संडे सैटरडे संडे करके। तो इसका मतलब ये है कि बीच में आपकी परीक्षाएँ भी हो रही हैं तो शेड्यूल तो बिल्कुल खाली नहीं है। इसका मतलब ये है कि अगर अप्रैल मई में चुनाव हो जाते हैं तो फिर जून, जुलाई या फिर अगस्त, ये तीन संभावित महीने हैं। सर्वाधिक संभावना बन रही है कि आपकी जो परीक्षाएँ होंगी वो जुलाई में हो सकती हैं और यूपी टीजीटी के बाद फिर उसके बाद दोस्तों आपकी यूपी टीजीटी की परीक्षाएँ करवाई जाएंगी। मतलब जुलाई अगस्त का महीना आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो फिलहाल फ्रेंड्स, अब आप लोगों को अपनी तैयारी में अगर धार देना है तो अभी से लगना पड़ेगा, क्योंकि समय यूँ निकल जाता है कि पता ही नहीं चलता है और जो अभ्यर्थी बहुत ही मेहनत कर रहे हैं समय उनको भी कम पड़ रहा है। तो जो अभ्यर्थी बिल्कुल इस समय अभी भी तैयारी बिल्कुल नहीं कर रहे हैं उनके लिए तो समय यूँ निकलेगा कि पता ही नहीं चलेगा। तो समय का इंतज़ार आप बिल्कुल ना करें, अपने समय का सही सदुपयोग करें। कहते हैं ना कि कुछ भी हो जाए, चाँद और सितारों की तरह हमें अपने समय का पालन करना चाहिए, समय से पढ़ना चाहिए, समय से लिखना चाहिए और समय से ही आराम करना चाहिए। और एक और दोस्तों यहाँ पर एक फार्मूला भी है जो कि सभी पढ़ने वाले और जो अच्छे से टॉपर उन्होंने दिया है कि अगर हम दिन को eight by eight by eight में बांट लें, आठ घंटे सोने में लगा दें, अच्छी बात है, आठ घंटा बहुत है, आठ घंटे स्टडी में लगा दें और आठ घंटे अन्य कार्यों में लगा दें, तो आपको सफल होने से कोई भी रोक नहीं सकता है। आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर RO ARO की जो परीक्षा है वो ग्यारह फरवरी को होने वाली है। इसके बारे में नोटिस जारी हो चुकी है, तीस नवंबर को ही बता दिया गया था आप लोगों को। तो अब RO ARO की जो परीक्षा जो कि ग्यारह फरवरी को है, ग्यारह फरवरी दिन रविवार को दो सत्रों में होगी, सुबह साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह और अपराह्न ढाई बजे से साढ़े तीन बजे के बीच में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर खबर ये है कि जो इसके admit card हैं वो कब तक जारी हो सकते हैं। तो एक फरवरी के आसपास आपके जो admit card हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। आपके जो केंद्र होंगे, परीक्षा केंद्र होंगे दोस्तों, ये मान चलिए कि अगर आपने समय से आवेदन किया होगा तो परीक्षा केंद्र आपके जनपद में ही आपको मिलेंगे। जो लोग लास्ट डेट में आवेदन किए हैं उनके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि शुरुआत में जो लोग आवेदन कर लेते हैं तो उनको लगभग परीक्षा केंद्र उनके जनपद में ही मिल जाता है। अंतिम समय में जो लोग आवेदन करते हैं तो अगर जनपद में मान लो तो जो सीटें होती हैं फुल हो जाती हैं तो फिर अदर, अदर डिस्ट्रिक्ट में आपको जो है भेजा जाता है परीक्षा के लिए। फिलहाल ज़्यादातर लोगों के जो परीक्षा केंद्र होंगे वो उम्मीद की जा रही है कि उनके जनपद में ही उनको दिए जाएंगे। एक फरवरी के आसपास आपको admit card देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों वहीं पर BPSC ने चार सौ सत्ताईस अभ्यर्थियों को नोटिस जारी किया है। और ये नोटिस क्यों जारी किया गया है तो दोस्तों जो ऑफिशियल वेबसाइट है BPSC की, Online B P S C dot Bihar dot N I G O V dot in. इस पर अभ्यर्थियों को जवाब देना होगा। स्पष्ट जवाब नहीं होने पर समझा जाएगा कि अपने बचाव में कुछ नहीं कहना है। ऐसी स्थिति में इन अभ्यर्थियों के विरोध में कार्रवाई की जाएगी। आयोग ने सभी उम्मीदवारों का क्रमांक जारी किया है। इन अभ्यर्थियों पर आरोप ये है कि बिना शपथ पत्र और साक्ष्य के आपत्ति दर्ज कराई है। मतलब शपथ पत्र और साक्ष्य के बिना इन्होंने आपत्ति कैसे लगा दी। आयोग के आदेश के उल्लंघन के साथ आयोग के बहुमूल्य समय को बर्बाद किया गया। साथ ही आयोग पर अनावश्यक एवं तथ्यहीन आरोप लगाते हुए आयोग की छवि को धूमिल करने का प्रयास किया गया है। बताते चलें कि आयोग की ओर से 3 जनवरी से 13 फरवरी तक आपत्ति ली गई थी। इसमें 1231 अभ्यर्थियों ने आवेदन दिया। सात सौ सैंतीस अभ्यर्थियों की ओर से शपथ पत्र संलग्न किया गया था। वहीं चार सौ चौरानवे आपत्ति बिना शपथ पत्र के थे। इसमें सड़सठ की पुनरावृत्ति थी। तो ऐसा क्यों किया गया, नियमावली के खिलाफ जाके काम क्यों किया गया, इसी पर स्पष्टीकरण मांगा गया है इन अभ्यर्थियों से। और देखो फ्रेंड्स, अब बात करेंगे यहाँ पर यूपीपीसीएस के बारे में। तो यूपीपीसीएस की परीक्षा और RO ARO की परीक्षा बस एक महीने के लगभग गैप पर है। तो यहाँ पर निश्चित रूप से RO ARO आसान है और पद और प्रतिष्ठा में भी RO ARO पीसीएस के समकक्ष ही माना जाता है। हालांकि पीसीएस की गरिमा अलग है, लेकिन फिर भी आरओ भी बहुत ही गरिमामयी पद है। तो यहाँ पर दोस्तों जो चेंज हुए हैं पीसीएस की मुख्य परीक्षा में, पहले सब्जेक्ट होता था, सब्जेक्ट के बाद अब सब्जेक्ट को ख़त्म करते हुए जो यूपी स्पेशल दो पेपर कर दिए गए हैं, उससे यूपी के जो अभ्यर्थी हैं उनको फ़ायदा काफ़ी मिल रहा है। तो यहाँ पर जो यूपी के अभ्यर्थी हैं निश्चित रूप से उनको काफ़ी जो है फ़ायदा मिल रहा है। और यहाँ पर यही वजह बताई जा रही है कि जो अभ्यर्थी हैं यूपी के वो ज़्यादातर सेलेक्ट हुए हैं। 80% जो अभ्यर्थी हैं जो कि चयन सूची जारी हुई है उसमें 80% जो हैं वो कहाँ से हैं, तो उत्तर प्रदेश से हैं। और फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अगर करंट अफेयर पढ़ना है तो कितना पढ़ना चाहिए। देखो फ्रेंड्स, यूपीपीएससी के द्वारा कम से कम एक से डेढ़ साल पुराने करंट अफेयर भी पूछे जाते हैं, लेकिन अब क्योंकि समय बहुत कम बचा हुआ है तो मैं आप लोगों को यही कहना चाहूँगा कि कम से कम जो पिछला पाँच महीना है, फाइव मंथ, मतलब आप लोग जो है सितंबर से शुरू करें और सितंबर से लेकर जनवरी तक का जो करंट अफेयर है उसको ज़रूर पढ़ लें। जनवरी में भी बस 25 जनवरी तक का पढ़ लें, उसके बाद पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो सितंबर से लेकर 25 जनवरी तक, तो ये पाँच महीने का जो करंट अफेयर है इसको आप ज़रूर पढ़ें। अगर आप चाहें तो ये जो पाँच महीने का करंट अफेयर है, मेरी जो नोट्स है उससे भी आप पढ़ सकते हैं, फाइव मंथ करंट अफेयर। तो इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। कम पेजेस हैं, ज़्यादा पेजेस नहीं है, मतलब आप मान चलो कि पूरा महीना आपको 20 से 25 पेज में कवर करवा दिया गया है। तो इतना पढ़ना बहुत ज़्यादा नहीं है और डे वाइज कवरेज है, तो आपको पता चलता रहता है कि आप कितना जो है पढ़ चुके हैं, कितना आपका कंप्लीट हो चुका है पाँच महीने में। पढ़ने में आपको इंटरेस्टिंग लगेगा और फैक्ट जो है टू दी पॉइंट है, केवल वन लाइनर के रूप में है, जहाँ पर जरूरत पड़ी है वहाँ पर व्याख्या दे दी गई है। बहुत सारे अभ्यर्थी जो परचेज कर चुके हैं वो कमेंट करके बता सकते हैं कि उनको ये किताब जो है कितनी यूजफुल लगी है।
तो दोस्तों आज के न्यूज अपडेट में बस इतना ही। Thank you so much for watching the video. आप लोगों से एक अनुरोध करता हूँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करें अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर, फेसबुक ग्रुप में या फिर जहाँ पर भी आप स्टडी करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। और आज आप लोगों के सामने मैं एक अनुरोध और भी करूँगा कि मेरा टारगेट पूरा करवा दीजिएगा मात्र 1500 लाइक का। अगर आप कर सकते हैं इस टारगेट को अचीव करें मेरी मदद, तो आपका मैं आभारी रहूँगा। Thank you.